तुरत जज्जमेंट नहीं चाहिए हमको सही न्याई चाहिए फास्ट्रैक्ट में यह छे मेने में जज्जमेंट देंगे लेकिन न्याई नहीं देंगे तो आप समझो इस बात को कि हमारी अगर सटीग मांगोगी हम लोग सही जिगाँ पर चोट करेंगे तो लड़ाई हम जीत लेंगे मना फास्ट्रैक वगरा यह सब बखवास है तामनी कांट के अंदर भी यही हुआ निर्पया कांट के अंदर भी 2012 में फास्ट्रैक में मुकत्मा चला और 2020 में नियाई मिला मैं जास करके UK के लोगों को आवान करना चाहता हूँ अपिल करना चाहता हूँ कास्ट वाच यूके जो बहुत बड़े पहमाने पर कास्ट अट्रोसिटीज के उपर काम करती है बिटिश पार्लेमेंट में वो यह दिवेदन देती है मैं उनके लोगों को भी उनके और ग्राइजेशन को भी यह आवान करता हूँ अपिल करता हूँ अपने अपने लेटर हेड पर इस देश के प्राइम मीनिस्टर को प्रेसिदेन को सुप्रीम को अब लोगों को यह लिखना है International Human Rights Commission को आपको लिखना है चिरिवात के लोगों को और सब्सेल लाइन के लोगों को में अपिल करना चाहता हूँ हमारा हग है और आज हम लोग जो मांग कर रहे हैं ये मांग कोई नहीं मांग नहीं है ये अल्रेडी कानून बना हुआ है SCSD Atrocity Act के तहर हम लोग जो मांग करके जाते हैं वो बहुत गलत मांग करके जाते हैं चाए वो हातरस का मामला हो या दिल्ली का मामला हो हम लोग मांग करते हैं फास्ट ट्रैक कोर्ट की यह बहुत ही गलत मांग भाए SCSD Attrocity Act में Special Courts की प्रोविशन है और 2016 में इसमें और एक amendment हुआ है amendment यह हुआ है कि पहले SCSD Attrocity Act में Special Courts हुआ करता है अब amendment करके exclusive special court केवल सिर्फ इसी मामलों के लिए Special Courts हर डिस्ट्रिक में होगा हर राच्चा में होगा यह SCSD Attrocity Act का एक article है कानून है लेकिन हम अभी भी इस कानून का इस्दमान नहीं कर रहे है इस article पर उंगली नहीं रख रहे है और इसलिए हम लोगों की यह मांग है हमको कोई Fast Track Court की मांग हमको नहीं कर ली है और हम लोगों को SCSD Attrocity Act के तहट जो exclusive special court का provision है जो exclusive course हमारे लिए निर्दारित किये है हम चाहते हैं कि हमारे cases इस exclusive special course में चलाए जाए हमको तुरत judgment नहीं चाहिए हमको सही न्याई चाहिए Fast Track में यह 6 मेने में judgment देंगे लेकिन न्याई नहीं देंगे इसलिए हमको judgment नहीं चाहिए हमको न्याई चाहिए और यह सिर्फ हातरस का मामला या दिल्ली कैंट का मामला नहीं है तो यह सभी राज्यों में जहां जहां पर यह इस तरह के अन्या हो रहे है आत्याचार हो रहे है यह सभी राज्यों के लिए है और मैं जितने भी देश के लोग मुझे सुन रहे है President of India को हम लगों को एक निवेदन देना है अपने अपने इमेल आइडी से अपने अपने देशों से मैं Ambed Krites Organization UK से मांग करता हूँ स्री गुरूर अविदास सभा और USA से मांग करता हूँ कैनेडा के लोगों से मांग करता हूँ आस्टेलिया के लोगों से मांग करता हूँ कि President of India को या Prime Minister of India को हम लोगों को निवेदन देना है और जो ये बलातकार की खिटनाय हो रही है जहांपर हमारे बच्चों को मारा जाता है पीटा जाता है जलाया जाता है ऐसे मांगले Fast Track के बज़ाए Exclusive Special Court में ये मांगले चलाया जाए हम लोग कोई नई मांग नहीं कर रहे है ये आप अल्रेडी कानून बनाया हुआ है और सभी भारत के अलग-अलग राज्चों से भी ये मांग अपने-अपनी CMs को और इस देश के परदान मंतरी के लिए और President of India के लिए ये निवेदर हमको देने है और ये ड्राफ्ट बनातर हमको बेजना है email द्वारा कि हमको अपने cases, अपने matters exclusive special court में चलाना है मैं इसकी सारी जानकारी आप भी आसान सब्चों शब्दों में लोगों को समझा है लोगों को आउउदक करा है आज advocates की team यहाँ पर बैटी हुई है हमारे लोग SCST, ADO60 Act के बारे में इतना जानते नहीं है हम लोगों को FIR तक कैसी लिखी जाती है इसका तक पता नहीं है और कई सारे हुद्धे हमारे छूड़ जाते है FIR हमारी कमजोर लिखी जाती है जब मैं हातरस के मामले में गया था SP से, DSP से करेक्टर से बात किया मुझे करने की कोशिच कर रहे थे कि यहाँ पर कोई बरातकार नहीं हुआ क्यूंकि FIR ही बहुत कचाब लिखा गया था, बहुत कमजोर लिखा गया था और मैंने तभी कहा था कि जो बीडिता है उसने जो बयाद दिया है उसके बज़े से FIR में क्या लिखा हुआ है यह कोई माइने नहीं रखता death sentence जो होती है वो प्राइम होती है और तभी मैंने यह statement दी थी कि उपर से 33 वरोड देवी देवता भी नीचे आ गये तभी उन चार लड़कों को कोई बचा नहीं सकता यह मैंने फर्स डेवाँ पर statement दी आ था आज वो चारो लड़के जेल में है और इसी तरह से मैं चाहूँगा कि हमारी वरोसे कोई हम लोग गल्ती ना करे मैं आप लोगों से फिर से दिविदन करना चाहता हूँ हमारे लोग आज भी F.I.R. कैसे लिखा आया जाता है हमारे लोगों को वो ग्यान नहीं है कई सारे बाते हम छोड़ देते हैं जो हमारी केसिस S.C.S.D. एटोच की एक्ट में नहीं दर्ज करवाई जाती इसलिए हम लोगों को ये ग्यान लोगों को देना है ये सब लोगों को बताना है कि हमारे अधिकार क्या है S.C.S.D. एटोच की एक्ट क्या है स्पेशल, एक्स्क्लूजिव स्पेशल कोर्ट क्या है और उसी की मांग हमको करनी है ये नी टैमेरा स्टेटमेंट हमको करनी है और कई सारे मांगों को लेकर हम लोग यहां पर बेटे हुआ है मैं पाहिन सिख कहना चाहूँगा कि हमारी जो मांगे है ये सारी मांगों को लेकर आपको निविदर प्रेसिदेंट आफ इंडिया, ब्राय मिनिस्टर आफ इंडिया सुप्रीम कोट तक को आप लोगों को लिखता है साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फास्ट्रेक कोट के जो मांग यहां उठ वही है अल्रेडी अगर कोई रेप का मुकदमा है तो दिल्ली के या पूरे भारत के अंदर वो उल्रेडी बिना मांग के भी वो फास्ट्रेक कोट में ही चलाते हैं लेकिन जिसे बताया गया कि 2016 के अंदर जो SST Act का उस Act के अंदर जो कोट दी हुई थी वो कोट थी फास्ट्रेक प्लस स्पेशल लेकिन 2016 के बाद एक्स्पूसिव स्पेशल कोट का परावदान दिया गया अब यह एक्स्पूसिव है क्या यह एक्स्पूसिव इसलिए है कि सरफ अब इसके अंदर SC और ST के ही मुकद में आएंगे पहले क्या हो रहा था कि जो स्पेशल कोट थी जो फास्ट्रेक कोट थी उसमें IPC और CRPC के मुकद में भी देखते जा रहे थे लेकिन अब अगर SC और कोट अगर देश के अंदर बनती है जिसका रिमाइंडर मैं लाकान जिन लगातार उसका 2020 से रिमाइंडर लगा भी गाऊं लेकिन सरकार नहीं बना रही है तो जैसे बताया गया कि अगर हम लोग सटीक जिना पर हतोड़ा मारेंगे तो आने वाले समय के अंदर पूरे भारत की बच्चियों के साथ जो हर्त्याएं जो बलतकार हो रहे हैं हमें धरने ही देने के जुर्ट नहीं पड़ेगी एक्स्क्रूसिव कोट के अंदर अगर ये मामला चलता है तो मैं आपको अगर तो इस तरीके से अगर हम लोग लोग इस मां और पूरे भारत के अदर अपने अपने संगठन के माध्यां से आप जिस भी संगठन में हैं आप जिस भी पार्टी में हैं जिस भी NGO में हैं अगर आप उन संगठनों के माध्यां से अपने लेटर पैड़ पे अपने समाज के लिए मंतरी को अपने स्टेट के मुख्य मंतरी को र लोग कानून ओल्रेड़ी बन चुका है अब आप लोग सोचते होंगी कोड बनेगा बोट्यम लग जाएगा कोड़ बनने में कोई बिल्डिंग कोई मिनार खड़ी नहीं करनी कोड़ बनने के लिए स्रीपिक जज को निफ्ट करना होता है और वो कोड़ बन प्रवधन चल रहा है तो आप समझो इस बात को कि हमारी अगर सटीग मांग होगी हम लोग सही जिगाँ पर चोट करेंगे तो लड़ाई हम जीत लेंगे मना फास्ट्रेक वगरा यह सब बखवास है दामनी कांड के अंदर भी यही हुआ निर्भया कांड के अंदर भी 2012 में फ आंतिपूर तरीके से अपने प्रोटेस्ट को जारी रखना होगा या जैसे भी कमेटी जो निर्देश लेगी उस हिसाब से वो आगे चलेगा जैसे भी हो कमेटी डिसाइड कर लेगी लेकिन आप तमाम लोग इस कोट की डिमांड को बड़े पहमाने पर उठाएं जी देख स्पेशल एक्स्क्लूजिव स्पेशल कोट अगर नियुक तो होता है तो यह मैटर दिन में दो बहार एरिंग के लिए लाया जा सकता है और महिने दो महिने में इसका नियाई मिल सकता है तो जिस तरह से हमने कुल्दिप सेंगर की केस में देखा कि पीडित के परिवार को मर करवाया जाता है तो हम लोगों को जा नियाई चल्दी मिलेगा इस तरह की मांग करने से मैं सारे एडवोकेट्स से मांग करूंगा भारत के चाहे हो महरास्तर के हो दिल्ली के हो उत्तर पदेश के हो पंजाब के हो जितने भी शेडूल कास और शेडूल ट्राइब के एडव करना पड़ेगा हमको कोई नहीं मांग नहीं करनी है यह अल्रेडी प्रोवीजन है सिर्फ उसको इंप्लिमेंट करवाने के लिए हमको आंगोलन करना होगा रास्तों पर आना होगा वरना आज यहां पर एक उडिया जलाई जा रही है हमको अगर पूरे देश भर में हम घुमे तब भी हम ज्याई नहीं दिल्वा पाएंगे केवल एक काम अगर हम करते है एक्स्क्रूजिव स्पेशल कोर्ट का तो इस तरह की घटना है मैने दो मैने में बंद हो जाएंगी इसलिए हम लोग केवल जब इस तरह की घटना होती है रास्तों पर आने के बज़ा है हम लोग एक ही विचारधारा के लोग है अब कोई अलग अलग लोग नहीं है देखो इस देश का प्रधान मंत्री गोल्ड मैडल लाने वाले लड़कियों को बदाई दे रहा है लेकिन उसी लाप की नीचे एक बच्ची जलाई जाती है तो उसके लिए साधी सम्विधा अब वो जा होना चाहिए बाबा साहब ने दिये हुए हत्त और अधिकार हम लगों को सुरक्षित भी रखने हैं और उसको बढ़ाने भी है जो आज एड़ोकेट्स के एस्सोसियेशन ये सारे काम देख रहे हैं हमको सतीक जैसे आपने बताया कि उसी के लिए मांग करनी है वरना इस तर मां करते हैं तो इस तरह के प्रोटेस्ट करने का हम लोगों के उपर पारी नहीं आएगे इसलिए मैं मैं खास करके यूके के लोगों को आवान करना चाहता हूँ अपील करना चाहता हूँ कास्ट वाच यूके जो बहुत बड़े पहमाने पर कास्ट एक्रोसिटीज के उप तो हमारे लिए प्लीज आप लोग आवाज उठाएं भारत के विवस्ता को आप लोग अपील करें निविदन करें अपने अपने लेटर हेड़ पर इस देश के प्रायम मिनिस्टर को प्रेसिडेंट को सुप्रिम कोर्ट को हम लोगों को ये लिखना है International Human Rights Commission को आपको लिखना है जिलिवा के लोगों को और सिर्जलाइड के लोगों को मैं अपिल करना चाहता हूँ हमारा हक है इसक्लूजिव स्पेशल कोट हमारा हक है लेकिन वो हक हमको दिया नहीं चाहता है और हम लोगों को डाइवर्ट किया जाता है आम लड़की पर भी अगर कोई बलातकार होता है तो भी वो फास्ट रैक में चलाया जा सकता है वहाँ पर वो प्रोवीजन है और इसलिए हमारे जो स्पेशल प्रोवीजन है स्पेशल राइस है उसको डिनाई किया जा रहा है इसलिए हम लगों को यहत्र दिलाने के लिए आप सभी लोग निवेदन करें सभी लोग कानून बनाने के लिए कानून बनाने के लिए भी नहीं जो बना हुआ कानून है उसको इंप्लिमेंट करने के लिए इतना ही यही मैं आएवा राज्की यहाँ पर खरता हूँ और मैं आपके इस लड़ाई में अंटियम सास तक आप लोगों के साथ हूँ यही मैं कहना चाहता हूँ और इसलिए मैं अज़ इस परिवार को समयधना देने के लिए सांत्वन करने के लिए उनके दुख में शामनल होने के लिए यहां पर आया हूँ दन्यवाद